अगर आप लोग मध्य प्रदेश के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें आपका mppsc हो गया या व्यापम के एग्जाम होते रहते हैं, शिक्षक भर्तियां होती रहती हैं वर्ग 1 2 3 के लिए, पुलिस कांस्टेबल के लिए होता रहता है, एसआई दरोगा के लिए होता रहता है, जेल प्रहरी हो, पटवारी हो, इस तरह के अनेकों एग्जाम होते हैं। और इन सब के क्वेश्चंस पे का पेपर उठा के देखें ना, देखेंगे ना पुराने, तो आप लोगों की समझ में आएगा कि करंट अफेयर्स यानी कि मध्य प्रदेश में जो घटनाएं घटती रहती हैं उनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में काफी पूछे जाते हैं। और आप लोगों ने देखा होगा अभी तक हम लोग जनवरी से लेकर नवंबर 2022 में जो भी घटनाएं घटी हैं उन एक एक महीने की घटनाओं को हम लोगों ने कवर किया है। मध्य प्रदेश current affairs 2022 के नाम से आपकी एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसे जाकर आप लोग कवर कर सकते हैं। आज की इस क्लास में हमें दिसंबर 2022 में जो घटनाएं घटी हैं उनके बारे में एक सामान्य जानकारी देखने हैं और एक ओवरव्यू लेना है। एक बार मध्य प्रदेश को देख लीजिए, ये आप लोगों को स्क्रीन पर मध्य प्रदेश का map भी दिखाई दे रहा है। और आप लोगों से कहता भी हूं कि आप अपने रूम में एक भारत का, एक विश्व का और एक अपने स्टेट का map हमेशा लगा के रखा करिएगा। जब भी कोई जगह किसी भी कारण से चर्चा में उसे आप लोग देख लिया करिएगा। ये मध्य प्रदेश है बीच में, इसीलिए आप लोग हृदय प्रदेश भी कहते हैं और मध्य प्रदेश भी कहते हैं। हृदय प्रदेश और मध्य प्रदेश नाम दिया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, देश के पहले प्रधानमंत्री साहब ने। 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। 1 नवंबर को आप लोग मध्य प्रदेश दिवस मनाते हैं और 1 नवंबर सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ बना था, यानी कि राज्य का पुनर्गठन हुआ था। वर्तमान स्वरूप 1 नवंबर सन 2000 में आया था। इसकी सीमा छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र से लगती है। और यहाँ आप देखेंगे कि अगर भाषा की बात करें तो हिंदी है। राजकीय पक्षी देखें दूध दूधराज साहेब बुलबुल, पैराडाइज फ्लाई केचर है। राजकीय पशु देखें तो बारहसिंघा बेडरी प्रजाति का है। वृक्ष आप देखें बरगद है। पुष्प आप देखेंगे सफेद लिली है। खेल मलखंभ है, 2013 में घोषित किया गया था। राज्य नाट्य क्या है? माछ। राष्ट्र राज्य नृत्य क्या है? राई है। फसल सोयाबीन है। मछली आप देखें महासीर 2013 में घोषित की गई थी प्रजाति। और गाना आप देखें मेरा मध्य प्रदेश है और इसके रचनाकार कौन थे? मध्य प्रदेश, मेरा मध्य प्रदेश के श्री श्रीवास्तव, श्री महेश श्रीवास्तव। और मध्य प्रदेश को आप लोग नदियों के मायके के नाम से जानते हैं। सोया प्रदेश, सोयाबीन राज्य, हृदय प्रदेश, हीरा प्रदेश, कोहिनूर प्रदेश, लघु Bharat, tiger state, central province, Berar. और यहाँ आप देखें इसका क्षेत्रफल तो 3,08,245 वर्ग किलोमीटर देखने को मिलेगा। क्षेत्रफल में दूसरे नंबर पर, पहले पर राजस्थान, दूसरे पर मध्य प्रदेश।
और एक बात याद रखिए, कई जगह तीन लाख आठ हजार दो सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर भी देखने को मिलेगा। छत्तीसगढ़ से इसका सीमा विवाद है, इसलिए विधानसभा में आप देखेंगे 230 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें देखने को मिलेंगी। और देखिए लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए यहाँ आरक्षित सीटों की संख्या 4 है, अनुसूचित जनजाति के लिए लोकसभा में आरक्षित सीटों की संख्या 6 है। और विधानसभा में अगर आप लोग जाएं तो अनुसूचित जाति के लिए 35 सीटें आरक्षित की गई हैं, अनुसूचित जनजाति के लिए 47 सीटें आरक्षित की गई हैं। ये आप लोग याद रखिएगा। मध्य प्रदेश के पहले राज्यपाल और पहले मुख्यमंत्री कौन थे, ये आप लोगों को नीचे बताना है। चलिए तो पहली खबर हम लोग देख लेते हैं। हाल ही में मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिले की मुस्कान शेख ने न्यूजीलैंड में संपन्न sub junior Commonwealth power lifting प्रतियोगिता में 4 स्वर्ण पदक जीतकर मध्य प्रदेश व देश का नाम रोशन किया है। इनका क्या नाम है? मुस्कान शेख, ठीक है, और लिफ्टिंग से जुड़ी हुई हैं। मुस्कान ने स्क्वाट लिफ्टिंग में 105 किलोग्राम, बेंच प्रेस में आप देखिए सत्तावन दशमलव पांच किलोग्राम किलो और डेड लिफ्टिंग में आप देखें 120 किलो भार उठाया। तीनों कैटेगरी में अव्वल आने के बाद उसे टोटल वेट काउंट के लिए भी स्वर्ण पदक मिला है। और शिवपुरी जिले के छोटे से गांव मझेरा की रहने वाली ये 18 वर्षीय मुस्कान शेख 2016 से पावर लिफ्टिंग की तैयारी कर रही हैं और इससे पहले मुस्कान हैंडबॉल में अपनी किस्मत आजमा चुकी हैं, लेकिन गांव में तैयारियों में समस्या आने के बाद उनका झुकाव वेट लिफ्टिंग की ओर हो गया था। मुस्कान ने 2016 में पहली बार स्टेज हैंडबॉल प्रतियोगिता में हिस्सा लिया था। इसके बाद साल 2017, 18, 19 में वह नेशनल खेल चुकी हैं। उनके पिता द्वारा मोहम्मद पोल्ट्री फार्म का व्यवसाय करते हैं। आप देखिए गरीब घर के बच्चे ही कुछ कर पा रहे हैं, मध्यम परिवार, और आप देखिए हमारे आपके पास ऑप्शन भी नहीं होता है कुछ, हमें तो अपने आप में पहचान बनानी होती है अपनी दम पर। ये 4 दिसंबर 2022 की घटना है। प्रदेश के स्कूल शिक्षा स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार ने शासकीय सुभाष उत्कृष्ट विद्यालय भोपाल में अनुगूंज के चतुर्थ संस्करण का शुभारंभ किया है। और स्कूल स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा कला से समृद्ध शिक्षा के अंतर्गत मध्य प्रदेश में प्रतिवर्ष होने वाले शासकीय विद्यालयों के विद्यार्थियों के सांस्कृतिक कार्यक्रम अनुगुंज का आयोजन 5 दिसंबर तक किया जाएगा। और अनुगुंज मध्य प्रदेश की स्कूल शिक्षा विभाग का वैश्विक शिक्षा प्रणाली STEM science technology engineering art और मैथमेटिक्स की दिशा में कला से समृद्ध शिक्षा का अभिनव कार्यक्रम है। अब अनुगुंज के कार्यक्रम अन्य संभागों में भी आयोजित किए जा रहे हैं और इन संभागों की कुल कुछ मोहक प्रस्तुतियां राजधानी भोपाल के राज्य स्तरीय कार्यक्रम भी में भी शामिल हैं। और मुख्य सचिव स्कूल शिक्षा रश्मि अरुण शमी ने कहा है कि भोपाल में आयोजित राज्य स्तरीय अनुगुंज के चतुर्थ संस्करण में प्रदेश के भोपाल, इंदौर, ग्वालियर और उज्जैन संभाग के विद्यार्थियों विद्यार्थी प्रतिभागियों भागिता कर रहे हैं। और अनुगुंज तीन प्रमुख भागों रंगकार, धनक और सृजन के अंतर्गत संपादित किया जा रहा है।
और अनुगुंज विद्यार्थियों को कला के साथ शिक्षा के संदर्भ में बड़े उत्साह के साथ कलाओं की बारीकियां सीखने के अवसर भी एक तरह से आप देखते हैं प्रदान करता है। और केंद्र सरकार द्वारा परिकल्पित एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम में सांस्कृतिक आदान प्रदान के लिए मध्य प्रदेश को उत्तर पूर्वी राज्यों मणिपुर, नागालैंड के साथ समूहबद्ध किया गया है और जिसके, जिससे अंतर्राज्यीय सांस्कृतिक कलाओं और शैलियों को जानने का अवसर मिले। और इस तारतम्य में अनुगुंज 2022 में इन राज्यों की सांस्कृतिक झलक भी दिखाई देगी। क्या देगी? सांस्कृतिक झलक भी दिखाई देगी। अगली खबर 4 दिसंबर 2022 की है। मध्य प्रदेश के पीसीसीएफ वन्य प्राणी जे एस चौहान ने कहा है कि कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में जंगली भैंसें बसाने की तैयारी हो रही है। वन विभाग असम सरकार को पत्र लिखकर जंगली भैंसों की मांग करेगा। और याद रहे, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में आज से 40 साल पहले जंगली भैंसे पाए जाते हैं और धीरे धीरे वे विलुप्त हो गए हैं। अब राज्य सरकार एक बार फिर प्रदेश के जंगल को जंगली भैंसों से आबाद करने का प्रयास कर रही है। और एशियाई जंगली भैंसों की संख्या वर्तमान में 4000 से कम रह गई है और एक सदी पहले एक तक पूरे दक्षिण पूर्व एशिया में बड़ी तादाद में ये पाए जाने वाले जंगली भैंसे आजकल केवल भारत, नेपाल और बर्मा और थाईलैंड में ही आपको देखने को मिलेंगे। भारत में असम, भारत में असम के काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में ये पाए जाते हैं और मध्य भारत में ये छत्तीसगढ़ में गरियाबंद जिले के सीता नदी उदंती टाइगर रिजर्व, बीजापुर जिले के कुटरू में स्थित इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान में भी आपको देखने को मिलेंगे। जंगली भैंसों की एक प्रजाति है जिसके मस्तक पर सफेद निशान होता है और पहले मध्य प्रदेश के वनों में भी पाई जाती थी, लेकिन अब विलुप्त हो चुकी है। मादा जंगली भैंस अपने जीवन काल में 5 बच्चों को जन्म देती है और इनकी जीवन अवधि 9 साल की होती है। आमतौर पर मादा जंगली भैंस और उनके बच्चे झुंड बनाकर रहते हैं और नर झुंड से अलग रहते हैं इसमें। लेकिन यदि झुंड की कोई मादा गर्भधारण के लिए तैयार होती है तो सबसे ताकतवर नर उसके पास किसी और नर को नहीं आने देता है और यह नर आमतौर पर झुंड के आसपास ही बना रहता है। नर बच्चे 2 साल की उम्र में झुंड छोड़ देते हैं। जंगली भैंसा का जन्म अक्सर बारिश के मौसम के अंत में होता है। यदि किसी बच्चे की मां मर जाती तो दूसरी मां मादाएं उसे अपना लेती हैं। तो आप देखिए, जंगली भैंसों को सबसे बड़ा खतरा पालतू मवेशियों की संक्रमित बीमारियों से है। इनमें प्रमुख बीमारी फुट एंड माउथ है। और ये आप देखिए, रेंडरप्रेस्ट नाम की बीमारी ने एक समय इनकी संख्या में बहुत कमी ला दी थी, तो ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर आप देखें, 4 दिसंबर 2022 को श्योपुर जिले के राष्ट्रीय कूनो अभ्यारण्य के डीएफओ प्रकाश शर्मा ने मीडिया को बताया कि कूनो नेशनल पार्क में जल्द ही दक्षिण अफ्रीका से 12 चीते आने वाले हैं और दक्षिण अफ्रीका के वन और पर्यावरण मंत्री बारबरा क्रिसी ने प्रोजेक्ट चीता के लिए भारत के साथ एमओयू को मंजूरी दी है और दस्तावेज अब राष्ट्रपति सिरिल रामफोसा के पास है। और डीएफओ प्रकाश शर्मा ने बताया कि भारत आने के लिए दक्षिण अफ्रीका में बीते 3.5 माह से 12 चीतों को क्वारंटाइन में रखा गया है। इन चीतों को आगामी 15 दिसंबर तक भारत के श्योपुर कूनो में लाया जा सकता है। पार्क में नए आ, नए आने वाले चीतों के लिए 8 नए बाड़े भी बनाकर तैयार हो गए। और जुलाई 2022 में भारत ने दक्षिण अफ्रीका से चीता प्रोजेक्ट के लिए 12 चीतों को दिए, दिए जाने का आग्रह किया था। नामीबिया और दक्षिण अफ्रीका से एक साथ चीते लाकर भारत में बसाए जा रहे हैं, मध्य प्रदेश में ही।
और चीतों के चयन से लेकर इनके क्वारंटाइन करने तक की तैयारी नामीबिया के साथ ही दक्षिण अफ्रीका में भी उसी समय पूरी कर ली गई है थी, लेकिन दक्षिण अफ्रीका से चीता लाने के का एमओयू साइन नहीं हो पाया था, जिसकी वजह से नामीबिया से आठ चीते भारत आ गए, लेकिन दक्षिण अफ्रीका में चिन्हित किए गए बारह चीते क्वारंटाइन बाड़ों में ही बंद रह गए। और याद रहे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सत्रह सितंबर 2022 को श्योपुर के कोनो नेशनल पार्क में नामीबिया से लाए गए आठ चीतों को छोड़ा था। तो कोनो नेशनल पार्क आप लोग याद रखिएगा इसमें। अगली खबर है, आप देखेंगे तीन चार दिसंबर 2022 की है। एक कुआलालंपुर मलेशिया में आयोजित इंटरनेशनल मास्टर्स एथलेटिक्स चैंपियनशिप में देहरादून की अर्चना बिष्ट ने शॉट पुट भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता है। और ओएनजीसी में सहायक सुपर सुपरिंटेंडेंट के पद पर कार्यरत अर्चना बिष्ट वरिष्ठ भाजपा नेता और प्रदेश मंत्री महिला मोर्चा वंदना बिष्ट की छोटी बहन है। खेल के अलावा आप देखेंगे अर्चना बिष्ट सामाजिक कार्य भी करती हैं और आर्थिक रूप से कमजोर बच्चों की फ्री कोचिंग भी देती हैं। और अर्चना बिष्ट इससे पहले 2016 में ऑस्ट्रेलिया में प्रतिभाग कर चुकी हैं। और Archana Bisht international association of athletics federation की लेवल वन कोच भी हैं। और इनके द्वारा तैयार किए गए बच्चों ने इसी साल नेशनल एथलेटिक्स प्रतियोगिता गुवाहाटी में प्रतिभाग करते हुए बेहतर प्रदर्शन किया था। अगली खबर तरफ चलते हैं। ये आप देखें 6 दिसंबर 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने राष्ट्रीय आयुष मिशन योजना में भोपाल के पंडित खुशीलाल शर्मा शासकीय आयुर्वेद संस्थान के पंचकर्म सुपर स्पेशलिटी और वेलनेस केंद्र और रजत जयंती ऑडिटोरियम भवन का लोकार्पण किया है। और पंडित खुशीराम वर्मा आयुर्वेद कॉलेज परिसर में बने 50 बिस्तरों वाले पंचकर्म और वेलनेस सेंटर में केरल के थेरेपिस्ट पंचकर्म पर करेंगे और इसके लिए कॉलेज प्रबंधन ने केरल से थेरेपिस्ट नियुक्त किए हैं। और आयुष संचालनालय के अंतर्गत विकसित पंचकर्म सुपर स्पेशलिटी एवं वेलनेस केंद्र में स्पे, स्पेशलाइज्ड पंचकर्म चिकित्सा, संधि गर्त, स्पाइन रोग चिकित्सा, जीवन शैली जन्य रोग निवारण, एडवांस न्यूरो रिहेबिलिटेशन, वृद्धावस्था जन्य रोग चिकित्सा, गर्भिणी एवं सूत्रिकाचार्य और बाल रोग, कायाकल्प, त्वचा एवं सौंदर्य सलाह, तनाव प्रबंधन, प्रकृति परीक्षा, नाड़ी परीक्षा जैसे चिकित्सीय सुविधाएं भी उपलब्ध होंगी। और केंद्र में आप देखिए अतरंग रोगी विभाग, super deluxe room, deluxe room और सेमी प्राइवेट सुविधा भी उपलब्ध होगी। और साथ ही आप देखें जाकूजी सोना बाथ, स्टीम चैम्बर, योग, ध्यान और आयुर्वेद आहार के केरलीय पंचकर्म अभ्या अभ्यगम शिरोधारा जैसे उपचार की भी व्यवस्था होगी यहाँ। और आप देखिए आयुष राज्य मंत्री रामकिशोर नाना नानो कोरे ने कहा है कि मुख्यमंत्री के नेतृत्व में लागू वैद्य आपके द्वार योजना धन्वंतरी ट्रेनिंग के रूप में हुए नवाचार और देवारण्य योजना और योग से निरोग कार्यक्रम के परिणाम स्वरूप आयुष के क्षेत्र में प्रदेश को राष्ट्रीय स्तर पर पहचान भी मिली है।
आयुष राज्य मंत्री ने बताया कि प्रदेश में आयुर्वेद के सर्वांगीण विकास के लिए राज्य टास्क फोर्स का गठन किया गया है और टास्क फोर्स में देश के जाने माने शिक्षाविद एवं शोध विशेषज्ञों को शामिल किया गया है और टास्क फोर्स के सुझाव से आयुर्वेद के क्षेत्र में नवीन शोध के लिए अधोसंरचना विकास और कार्य पद्धति विकसित करने में सहयोग मिलेगा और प्रदेश के सात महाविद्यालयों में भी शोध केंद्र स्थापित किए जा रहे हैं। क्या शोध केंद्र स्थापित किए जा रहे हैं? ये अगली खबर आप देखेंगे 8 दिसंबर 2022 की है। इस दिन प्रदेश में कुपोषण के स्तर को समाप्त करने और सुपोषित मध्य प्रदेश के लक्ष्य की प्राप्ति के लिए राज्य सरकार और अमेरिकन इंडिया फाउंडेशन के मध्य प्रोजेक्ट समग्र के क्रियान्वयन के लिए एमओयू हुआ है। ये आपसे पूछा जा सकता है कि ये किससे संबंधित है? कुपोषण से संबंधित है एक तरह से। अपर मुख्य सचिव महिला बाल विकास अशोक शाह की उपस्थिति में संचालक महिला बाल विकास डॉक्टर रामराव भोसले और निदेशक public health American Indian foundation doctor Mahesh Shrivas ने एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। अपर मुख्य सचिव अशोक ने कहा है कि प्रोजेक्ट समग्र का मुख्य उद्देश्य बच्चों के कुपोषण में स्तर में सुधार, सीखने की क्षमता में वृद्धि, महिलाओं के सशक्तिकरण और उनकी आय में वृद्धि के अवसर बनाना है। संचालक महिला बाल विकास डॉक्टर भोसले ने बताया कि प्रोजेक्ट समग्र में विदिशा जिले के ग्यारसपुर ब्लॉक में जीरो से छह वर्ष के लगभग आप देखेंगे दस हजार बच्चों को लाभान्वित किया जा रहा है। यह प्रो, पायलट प्रोजेक्ट ग्यारसपुर ब्लॉक की दो सौ उनतीस आंगनबाड़ी, एक सौ चौरासी स्व सहायता समूह और एक सौ बारह H H S H G रसोई तक पहुंचेगा। और उन्होंने बताया कि अमेरिका इंडिया फाउंडेशन प्रोजेक्ट समग्र आंगनबाड़ी केंद्रों में छह वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए टी एच आर और पका हुआ गर्म भोजन, भोजन बच्चों की गुणवत्ता, घर पर आ, घर आधारित देखभाल और पोषण परामर्श प्रदान करने के लिए फ्रंट लाइन और स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं का कौशल वर्धन करेगा। इसके अतिरिक्त आप देखिए अमेरिका इंडिया फाउंडेशन गंभीर रूप से कुपोषित बच्चों के समय पर रेफरल के लिए लिंकेज को मजबूत करने और छह वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए स्कूल की तैयारी सुनिश्चित करने के साथ ही आंगनबाड़ी केंद्रों की आवश्यकता आधारित शिक्षण सामग्री प्रदान करने संबंधी कार्य भी करेगा। ए I F की country director Matthew Matthew Joseph ने कहा है कि मध्य प्रदेश में महिला बाल विकास विभाग के साथ इस साझेदारी से महिला, महिलाओं, बच्चों, युवाओं पर विशेष ध्यान दिया जाएगा और प्रोजेक्ट समग्र की सफलता का आकलन करने के लिए एंड लाइन सर्वे करवाकर और प्रगति का नियमित मूल्यांकन और आवधिक प्रक्रिया प्रतिवेदन तैयार कर समय-समय पर राज्य के साथ साझा किया जाएगा। इसमें इसके बारे में भी याद रखिएगा। अगली खबर है 8 दिसंबर 2022 को मध्य प्रदेश राज्य शासन ने आधार का उपयोग बढ़ाने और प्रत्यक्ष लाभ अंतरण के कार्यान्वयन की निगरानी के लिए मुख्य सचिव की अध्यक्षता में पूर्व में 2016 में गठित समिति का पुनर्गठन किया है। और समिति में प्रमुख सचिव, सचिव खाद्य ना, नागरिक आपूर्ति, उपभोक्ता संरक्षण, स्कूल शिक्षा, महिला बाल विकास, जनगणना निदेशक, मुख्य पोस्टमास्टर जनरल, राज्य स्तरीय बैंकर्स समिति के प्रतिनिधि, राज्य नोडल अधिकारी, ई गवर्नेंस उप महानिदेशक, यूआईडीआई क्षेत्रीय कार्यालय, प्रबंध संचालक मध्य प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स विकास निगम सदस्य और प्रमुख सचिव, सचिव विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी सचिव सदस्य सचिव होंगे। और भारतीय यूनिक पहचान प्राधिकरण की अनुशंसाओं के क्रियान्वयन और नागरिकों के रजिस्ट्रेशन से संबंधित कार्यों के क्रियान्वयन के लिए पुनर्गठित समिति द्वारा आधार नामांकन और अद्यतन अद्यतनीकरण और परिस्थिति की तंत्र के कार्यान्वयन की निगरानी, आधार पहचान प्लेटफॉर्म के उपयोग की समीक्षा और नागरिक शिकायतों के निवारण की प्रगति की निगरानी के लिए के कार्य किए जाएंगे। और इसके अतिरिक्त समिति द्वारा आधार पारिस्थितिकी तंत्र के भागीदार की सूचना सुरक्षा, गोपनीयता प्रथाओं का समीक्षा, जिला स्तरीय आधार निगरानी समिति का पर्यवेक्षण, मार्गदर्शन, राज्य सरकार के पोर्टल की कार्यप्रणाली की निगरानी कार्य भी किए जाएंगे इसमें। तो ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर आप देखेंगे 9 दिसंबर 2022 को की है। एक केरल के तिरुवनंतपुरम में के वट्टियूरकाव और शूटिंग रेंज में चल रही पैंसठवीं राष्ट्रीय राइफल शूटिंग चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी के शूटर्स ऐश्वर्य प्रताप तोमर और हर्षित बेजबा और गोल्डी गुर्जर की तिगड़ी ने 50 metre rifle senior men's team event में स्वर्ण पदक जीता है, यानी कि गोल्ड पदक जीता है इन्होंने, गोल्ड मेडल। इसके अलावा आप देखेंगे 50 मीटर राइफल्स में three position senior men's civilian team event अकादमी के अमित कुमार, हर्षित बिंजवा और याकूब सिद्दीकी ने भी स्वर्ण पदक जीता है। और टीम इवेंट का तीसरा स्वर्ण आप देखिए 50 metre throw position junior men's में अकादमी की शूटर्स अविनाश यादव, अमित सिंगरौले और आदर्श ने जीता है। इसी कड़ी में 50 metre throw position junior men's civilian team event अकादमी के समीर उल्ला खां, अमीर सिंगरौले और आदर्श तिवारी ने भी स्वर्ण पदक जीता है। चैंपियनशिप में अकादमी के हर्षित बिंजवा ने मेंस एकल सिविलियन इवेंट में अपने उत्कृष्ट प्रदर्शन से स्वर्ण पदक पर कब्जा किया है। अकादमी के ही ईश्वर प्रताप सिंह ने आप देखेंगे कि ऐश्वर्य प्रताप सिंह ने 50 मीटर सीनियर मेंस एकल मुकाबले में कांस्य पदक जीता है। वहीं नई दिल्ली में चल रही पैंसठवीं राष्ट्रीय शूटिंग शॉटगन चैंपियनशिप में स्कीट इवेंट में मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी के अर्जित अर्जित सिंह ने यादव ने स्वर्ण और अर्जुन ठाकुर ने रजत और ऋतुराज बुंदेला ने कांस्य पदक जीता है इसमें। और सीनियर टीम इवेंट में अकादमी के अर्जुन ठाकुर, अरिजीत सिंह और ऋतुराज बुंदेला की तिगड़ी ने रजत पदक जीता है। जूनियर टीम इवेंट में अरिजीत सिंह यादव और ऋतुराज बुंदेला, अतुल सिंह राजावत ने रजत पदक हासिल किया है। और जूनियर महिला स्कीट इवेंट अकादमी की बंसिका तिवारी, काजल सिंह और शिवानी ने कांस्य पदक जीता है। इसी प्रकार भोपाल के बिशनखेड़ी स्थित मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी में चल रही पैंसठवीं राष्ट्रीय शूटिंग पिस्टल चैंपियनशिप में आप देखिए हरियाणा की अनीस भनवाला ने राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया। अनीस ने आप देखिए पाँच सौ अट्ठासी पॉइंट पॉइंट्स का अपना ही पुराना रिकॉर्ड तोड़कर 590 पॉइंट्स अर्जित कर नया रिकॉर्ड, राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया। और याद रहे अनीस भनवाला 2018 में 15 वर्ष की उम्र में कॉमनवेल्थ गेम्स में सबसे युवा स्वर्ण पदक विजेता थे और वे पाँच वर्षों से जूनियर नेशनल चैंपियन से भी हैं, तो ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर आप देखेंगे ये 9 दिसंबर 2022 को मध्य प्रदेश के नगरीय विकास एवं आवास विभाग के प्रमुख सचिव नीरज मंडलोई ने जानकारी दी कि नगर नगर पालिका इंदौर जलूप पंपिंग स्टेशन पर 60 मेगावाट सौर ऊर्जा प्लांट की स्थापना के लिए ग्रीन बॉन्ड जारी करेगा। और प्रमुख सचिव ने बताया कि नगर निगम ग्रीन बॉन्ड से 250 करोड़ रुपए की व्यवस्था करेगा। इस संबंध में नगरीय विकास और आवास विभाग द्वारा स्वीकृति भी दी गई है।
और ग्रीन बॉन्ड जारी करने के प्रस्ताव पर नगर निगम परिषद इंदौर की स्वीकृति के बाद आगामी कार्यवाही की जाएगी और बॉन्ड राशि की वापसी नगर निगम इंदौर अपने स्तर से करेगा। शासन इसके लिए अलग से कोई वित्तीय सहायता नहीं देगा। क्या देगा? सहायता नहीं देगा। अगली खबर है 9 दिसंबर 2022 को मध्य प्रदेश के लोक एवं स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी और चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास कैलाश सारंग ने भोपाल के गोविंदपुरा में प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री संजीवनी पॉली क्लिनिकल का शुभारंभ किया है। और याद रहे, एक ही स्थान पर स्त्री रोग, नेत्र रोग, दंत रोग, शिशु रोग सहित अन्य बीमारियों के विशेषज्ञ चिकित्सकों से उपचार सुविधा उपलब्ध कराने के लिए मुख्यमंत्री संजीवनी पॉली क्लिनिकल किए जा रहे हैं। और स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर चौधरी ने कहा है कि भोपाल नगर में बत्तीस मुख्यमंत्री संजीवनी पॉलीक्लिनिकल शुरू किए जाएंगे और पॉलीक्लिनिक में विभिन्न रोगों के विशेषज्ञ उपचार के लिए उपलब्ध रहेंगे और साथ ही विभिन्न जांच और दवाइयों निःशुल्क उपलब्ध होंगी। मंत्री डॉक्टर चौधरी ने कहा है कि हाल ही में मंत्रिपरिषद द्वारा दो सौ छब्बीस नई स्वास्थ्य संस्थाएं शुरू करने की स्वीकृति दी गई है। और उन्होंने कहा है कि मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य है जिसमें विद्यार्थियों को मातृभाषा हिंदी में मेडिकल की पढ़ाई की सुविधा दी है। और आप देखेंगे चिकित्सा शिक्षा मंत्री सारंग ने कहा है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व में प्रदेश में स्वास्थ्य के क्षेत्र में अभूतपूर्व कार्य हुए हैं और स्वास्थ्य के क्षेत्र में नवाचार कर गोविंदपुरा क्षेत्र में पॉली पॉलीक्लिनिक शुरू की जा रही है और पॉलीक्लिनिक से ई एस आई को भी जोड़ेंगे, जिससे औद्योगिक क्षेत्र के श्रमिकों को भी लाभ होगा, फायदा होगा। अगली खबर है, आप देखेंगे 9 दिसंबर 2022 को मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार रायसेन जिले में स्थित एक छोटा सा कस्बा सांची, जो स्तूपों और बौद्ध तीर्थ स्थल के लिए विश्वविख्यात है, अब जल्द ही देश की पहली सोलर सिटी के रूप में भी जाना जाएगा। सांची में सौर ऊर्जा से सात दशमलव तीन मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाएगा और सोलर सिटी बनने से बिजली आपूर्ति में आत्मनिर्भर होने के साथ ही सांची की अगली अगले सांची की अगले पाँच वर्षों की विद्युत आवश्यकताओं की पूर्ति और सौर ऊर्जा से सुनिश्चित होगी। और साथ ही सौर street light, garden light, street stand star light और हाई मास्ट लाइट, सौर पे सौर पेयजल कियोस्क, लोक परिवहन के लिए बैटरी चालित ई रिक्शा, चार्जिंग स्टेशन, अक्षय ऊर्जा आधारित संयंत्र, wind turbine, piezo piezo electric generator generators स्थापित किए जाएंगे। और इसी क्रम में मध्य प्रदेश क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी द्वारा सांची में ग्रीन एनर्जी को बढ़ावा देने और सोलर रूफ टॉप लगाने के लिए आमजन को प्रेरित करने के उद्देश्य से बारह से आप देखिए अठारह दिसंबर तक सांची में सोलर रूफ टॉप नोडल एजेंसियों के मध्य जन जागृति शिविर लगाए जाएंगे और शिविर में सोलर लगाने की लाभ और सोलर रूट रूफ टॉप लगाने की प्रक्रिया के बारे में बताया जाएगा। और सोलर रूफ टॉप के लाभ देखें तो अपने घर, ग्रुप हाउसिंग सोसाइटी की छत या खुली जगह पर सोलर पैनल लगाएं और बिजली पर होने वाले खर्च को बचाएं। सोलर पैनल से बिजली 25 साल तक मिलेगी और इससे लगाने के खर्च का भुगतान चार से पाँच वर्षों में बराबर हो जाएगा। इसके बाद अगले 20 वर्षों तक सोलर से बिजली का लाभ सतत मिलता रहेगा और इससे कार्बन फुटप्रिंट कम होगा और पर्यावरण को लाभ मिलेगा। एक किलोवाट क्षमता की सौर ऊर्जा पैनल के लिए लगभग आप देखेंगे 100 स्क्वायर फुट जगह की जरूरत होगी और तीन किलोवाट तक के सोलर प्लांट पर चालीस प्रतिशत की सब्सिडी और तीन किलोवाट के बाद दस 10 किलोवाट तक 20% की सब्सिडी केंद्र सरकार द्वारा दी जाएगी। और सोलर पैनल लगाने के खर्च पर ग्रुप हाउसिंग सोसाइटी को कॉमन सुविधा वाले संयोजन पर 500 मेगावाट तक यानी कि 10 किलोवाट प्रति घर 20% की सब्सिडी मिलेगी। और नवीकरणीय ऊर्जा पर ध्यान भी दिया जा रहा है। ये आप देखिए कोयला हो, कच्चा तेल हो, एक समय के बाद खत्म हो जाएगा और बनने में आप देखिए बहुत सम, लंबा समय लगता है, लेकिन ऊर्जा की जरूरत तो फिर भी रहेगी हमें। तो इसीलिए आप देख रहे हैं कि नई नई ऊर्जा के स्रोत ढूंढे जा रहे हैं। अब सूर्य भगवान से ऊर्जा देख लीजिए, जल से ऊर्जा देख लीजिए, वायु से ऊर्जा देख लीजिए, पवन से, ये जब तक रहेंगे तभी तक हम लोग रहेंगे, तो उसी से ऊर्जा का वैकल्पिक स्रोत देखा जा रहा है। अगली खबर है आपकी 11 दिसंबर 2022 को state master athletics association Madhya Pradesh द्वारा CISF ग्राउंड भोपाल में आयोजित राज्य स्तरीय चैंपियनशिप में वित्त विभाग में पदस्थ एसएलआर दुबे ने लॉन्ग जंप में गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। इनका नाम क्या है? SLR Dubey. और याद रहे एसएलआर दुबे ने गत माह उज्जैन में हुई राज्य स्तरीय गेम्स प्रतियोगिता में लॉन टेनिस और 100 मीटर दौड़ में गोल्ड और लॉन्ग जंप में सिल्वर मेडल जीता था। और अखिल भारतीय राष्ट्रीय लॉन टेनिस मध्य प्रदेश की टीम में भी दुबे का चयन हुआ और इस टीम में ओपन कैटेगरी से 4 और एवं 45 प्लस कैटेगरी से 3 खिलाड़ियों को राष्ट्रीय प्रतियोगिता के लिए चयन किया जा, जाता है। और राष्ट्रीय प्रतियोगिता 12 से आप देखिए 17 दिसंबर तक हरियाणा की पंचकुला में होने जा रही है। और आप देखेंगे कि दुबे बहुमुखी प्रतिभा के भी धनी हैं। वे अपने स्मरण शक्ति के आधार पर बिना देखे सबसे तेज सुंदरकांड पढ़ने का वर्ष 2018 में रिकॉर्ड भी बना चुके हैं। हनुमान चालीसा 1.5 मिनट और शिव तांडव 2 मिनट में कह देते हैं और उनके लिए नंबर्स के स्क्वायर और रूट बताना सामान्य बात है। तो दिमाग है तभी तो है। अगली खबर आप देखिए, 13 दिसंबर 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में मंत्रिपरिषद ने प्रदेश में विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं नवाचार से संबंधित प्रथम नीति का अनुमोदन किया है। यह नीति प्रदेश में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का निर्माण, नवाचार पारिस्थितिकी तंत्र को मजबूत करने और विज्ञान प्रौद्योगिकी की सक्षम उद्यमिता को बढ़ावा देने, नई तकनीकी का उपयोग कर शासकीय सेवाओं को मजबूत करने और पारंपरिक ज्ञान प्रणालियों को संरक्षित करने और समावेश और भागीदारी को प्रोत्साहित करने की पहल है। और इस नीति के उद्देश्य की अगर हम लोग बात करें तो मध्य प्रदेश को देश में शीर्ष विज्ञान प्रौद्योगिकी और नवाचार गंतव्य के रूप में स्थान दिलाना, मानव संसाधन निवेश और ज्ञान आधारित श्रम शक्ति जैसे कारकों को सुदृढ़ करके 2030 तक इंडिया इनोवेशन इंडेक्स अपने मौजूदा 13वें रैंक से मध्य प्रदेश को शीर्ष 5 राज्यों में स्थान दिलाना है। एक प्रभावी एसटीआई पारिस्थितिकी तंत्र विकसित कर मध्य प्रदेश को अनुसंधान, प्रकाशन और नव उद्यम स्टार्टअप, औद्योगिक डिजाइन संबंधी नवाचार और पेटेंट जैसे संकेतकों को सुदृढ़ कर प्रदेश में ज्ञान आधारित उत्पादन को बढ़ाने में मदद करना और विज्ञान प्रौद्योगिकी पर राज्य के समग्र व्यय को बढ़ाना और राज्य में अनुसंधान एवं विकास संबंधी क्षेत्रों में निजी निवेश को प्रोत्साहन करना और मध्य प्रदेश के शैक्षणिक और अनुसंधान संस्थान के बीच स्वस्थ प्रतिस्पर्धा की भावना को बढ़ावा देना और प्रतिष्ठित राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी पुरस्कार जैसे विज्ञान और प्रौद्योगिकी के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार प्राप्त करने के लिए प्रोत्साहन प्रदान करना है। एसटीईएम और प्रयोगों और प्रतियोगिताओं के साथ पाठ्यक्रम को समृद्ध करके प्राथमिक स्तर से ही विशेष रूप से छात्राओं के बीच एसटीईएम शिक्षा को बढ़ावा देकर स्नातक, परास्नातक, पीएचडी स्तर पर एसटीईएम पाठ्यक्रमों में लगा नामांकन अनुपात को बढ़ाना और वैज्ञानिक प्रमाणीकरण और व्यवसायीकरण के माध्यम से पारंपरिक ज्ञान प्रणाली के संरक्षण और संवर्धन के लिए एक आदर्श ढांचे को विकसित करना है। धरातल की आवश्यकताओं के अनुरूप अनुरूप नवाचारों को बढ़ावा देना, कृषि, स्वास्थ्य सेवा, शिक्षा और ऊर्जा क्षेत्र, आर्थिक क्षेत्रों में नवाचार के माध्यम से विकास को बढ़ावा देना और इन क्षेत्रों में निजी उद्यमों को प्रोत्साहन के लिए आवश्यक अनुसंधान, विकास और नवाचार अधोसंरचना का निर्माण करना। नवीन प्रौद्योगिकियों पर आधारित सक्रिय, कुशल और पारदर्शी जी टू सी और जी टू बी प्रणालियां विकसित करना, कर जन आवश्यकताओं का सटीक आकलन कर घर घर कर घर पहुंच सेवा उपलब्ध सुनिश्चित करना। Metaverse, quantum computing, 5G semiconductors, IoT, blockchain और डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर टेक्नोलॉजीज, एआई और A R V R V R जैसी नई और उभरती हुई प्रौद्योगिकियों में विश्व स्तरीय मानव संसाधन का सृजन कर कौशल संवर्धन के क्षेत्र में अग्रसित होना और शासकीय डोमेन डोमेन में उपलब्ध विशाल डेटा डेटा भंडारण का लाभ उठाकर गोपनीयता संरक्षण संबंधी आवश्यकताओं को दृष्टिगत रखते हुए एक सर्वसुलभ सैंडबॉक्स वातावरण निर्मित कर डेटा आधारित स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए एक प्रभावी उत्तरदायी नवाचार पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करना। नवीन और उन्नत प्रौद्योगिकियों के अधिग्रहण, हस्तांतरण, अनुकूलन, उपयोग को सुगम बनाने के लिए राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को बढ़ावा देना और प्रासंगिक नवाचार और विज्ञान शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए शीर्ष संस्थानों जैसे आईआईटी हो गया, आईआईएम हो गया, एआईआईएमएस हो गया, एनआईटी हो गया, आईआईटी हो गया, एनआईटी हो गया, एनआईएफटी हो गया और आप देखिए एनएलएस हो गया। संस्थानों को मध्य प्रदेश के एक जिले को गोद लेकर उस जिले में स्थानीय रूप से विज्ञान और नवाचार को बढ़ावा देने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा और निजी क्षेत्र के साथ समन्वय के माध्यम से स्टार्टअप्स को प्रारंभिक वित्त पोषण, मेंटरशिप और प्रशिक्षण और श्रेष्ठ प्रथाओं का लाभ उठाने में मदद करने हेतु अग्रणी संस्थाओं जैसे आईआईटी, आई टी आदि में नवाचार समूहों, इनक्यूबेटरों और एक्सेलेरेटरों की स्थापना की जाएगी इसमें, तो ये भी याद रखिएगा। अगली खबर आप देखेंगे 13 दिसंबर 2022 की है। इस दिन मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई बैठक में मंत्रिपरिषद द्वारा औद्योगिक क्षेत्र मुहासा बाबई की भूमि विभिन्न उद्योगों के आवंटन के संदर्भ में निर्णय लिया गया है। और आप देखेंगे कि इसमें मंत्रिपरिषद ने औद्योगिक क्षेत्र मुहासा बाबई की भूमि विभिन्न उद्योगों के आवंटन के संदर्भ में निम्नानुसार निर्णय लिया है। मुहासा बाबई में आप देखिए चौवन एकड़ क्षेत्रफल को भारत सरकार की योजना अंतर्गत ऊर्जा और नवीकरणीय ऊर्जा के उपकरणों के विनिर्माण हेतु आरक्षित किए जाने की अनुमति प्रदान की गई है। मुहासा बाबई में आवंटन योग्य छह सौ छियासी एकड़ भूमि पर टेक्सटाइल, गारमेंट, खाद्य प्रसंस्करण, अन्य सेक्टर के उद्योगों हेतु भूमि आवंटन किए जाने हेतु अनुमति दी गई है। औद्योगिक क्षेत्र मुहासा बाबई में प्रतिबद्ध निवेशकों को इकाई स्थापना हेतु विशिष्ट लोकेशन में औद्योगिक भूमि उपलब्ध सुनिश्चित उपलब्धता सुनिश्चित करने की दृष्टिगत मध्य प्रदेश राज्य औद्योगिक भूमि एवं भवन प्रबंधन नियम 2014 के अंतर्गत भू आवंटन की ऑनलाइन पद्धति को शिथिल करते हुए भूखंडों का आवंटन ऑफलाइन पद्धति के से किए जाने का अनुमोदन किया गया है। और आप देखेंगे इकाइयों को नियम अनुसार निर्धारित प्रारूप में अपना आवेदन क्षेत्रीय कार्यालय एमपीआईडीसी भोपाल में प्रस्तुत करना होगा और क्षेत्रीय कार्यालय द्वारा आवेदन का परीक्षण कर प्रबंध संचालक एमपीआईडीसी को प्रेषित किया जाएगा। और प्रमुख सचिव औद्योगिक नीति और निवेश प्रोत्साहन विभाग की अध्यक्षता में गठित समिति द्वारा संबंधित इकाइयों को भू आवंटन हेतु निर्णय लिया जाएगा। और औद्योगिक क्षेत्र में भू आवंटन के लिए textile, garment sector, food processing और जैसे रोजगार मूलक इकाइयां प्राथमिकता की श्रेणी में चिन्हित की जाएगी। मुहासा बाबई औद्योगिक क्षेत्र में स्थापित की जाने वाली इकाइयों को प्रचलित औद्योगिक नीति अनुसार विद्युत टैरिफ और विद्युत शुल्क से संबंधित सुविधाओं को छोड़कर नीति के प्रावधानों अनुसार अन्य सुविधा प्राप्त करने की पात्रता होगी इसमें। और मुहासा बाबी में प्रस्तावित स्थायी स्थापित इकाइयों को निवेश संवर्धन पर मंत्रिपरिषद समिति से पृथक से भू प्रय ब्याजी और विकास शुल्क में अतिरिक्त छूट और रियायत संबंधी पात्रता प्राप्त करने की सुविधा नहीं होगी। और इकाई को मध्य प्रदेश राज्य औद्योगिक भूमि और भवन प्रबंधन नियम 2019 के अनुसार भूमि के मूल्य में छूट रियायत प्राप्त किए जाने की पात्रता नहीं होगी। और इकाई की भू ब्याजी मध्य प्रदेश राज्य औद्योगिक भूमि भवन प्रबंधन नियम 2019 के अनुसार भूमि के वास्तविक मूल्य के समतुल्य होगी। और भूखंड के आवंटन हेतु प्या ब्याजी और विकास शुल्क की छूट के संदर्भ में कोई आदेश होने पर उक्त आदेश औद्योगिक क्षेत्र मुहासा बाबी में प्रभावी नहीं होंगे। और मुहासा बाबई में प्रस्तावित एक स्थापित इकाइयों से विद्युत प्रदान संबंधी अनुबंध को मध्य प्रदेश विद्युत नियामक आयोग के निर्देशों रेगुलेशन के अंतर्गत किया जाएगा। भोपाल मंडीदीप बुदनी में बड़ी टेक्सटाइल एवं गारमेंट इकाइयों की स्थापना होने से मुहासा बाबई औद्योगिक क्षेत्र में टेक्सटाइल कंपनियों जैसे बेस्ट कॉरपोरेशन, इंडोरामा, महिमा फाइबर्स, वर्धमान आदि द्वारा भूमि की मांग की जा रही है।
तो ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं हम लोग। अगली खबर आप देखेंगे कि 13 दिसंबर 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में मंत्रिपरिषद द्वारा मध्य प्रदेश निजी विश्वविद्यालय स्थापना संचालन द्वितीय संशोधन विधेयक 2022 का अनुमोदन सहित कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। और देखिए, विधेयक कहने का मतलब होता है कि जब विधानसभा में कोई प्रस्ताव आता है ना, तो उसे, उस प्रस्ताव को आप लोग विधेयक कहते हैं। और जैसे ही उस पर राष्ट्रपति की सहमत, किसकी, राज्यों में राज्यपाल की सहमति मिलती है, वो कानून बन जाता है। ठीक है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। और आप देखेंगे कि जो केंद्र स्तर पर रहता है, वहाँ राज्यसभा लोकसभा में जब तक कोई प्रस्ताव रहता है तो उसे बिल विधेयक कहते हैं। उस पर जैसे ही राज्यसभा लोकसभा से पारित होता है और राष्ट्रपति की सहमति मिलती है, वो कानून बन जाता है। मध्य प्रदेश निजी विश्वविद्यालय स्थापना और संचालन द्वितीय संशोधन विधेयक 2022 का मंत्रिपरिषद ने अनुमोदन किया है। और स्कोप ग्लोबल स्किल विश्वविद्यालय भोपाल, अभ्युदय विश्वविद्यालय खरगोन, अजीम प्रेमजी विश्वविद्यालय भोपाल विद्यार्थियों की स्थापना विधेयक के माध्यम से किए जाने के संबंध में प्रस्तुत द्वितीय संशोधन विधेयक 2022 को मंत्रिपरिषद द्वारा अनुमोदित किया गया है। और रीवा हवाई पट-, पट्टी को विमानतल के रूप में विकसित करने हेतु वर्तमान में उपलब्ध 64 एकड़ भूमि भारतीय विमानपत्तन को आवंटित की जा चुकी है। और इसके अतिरिक्त आवश्यक 615 हेक्टेयर भूमि को राज्य शासन द्वारा, द्वारा अर्जित भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण को दिए जाने का अनुमोदन मंत्रिपरिषद द्वारा किया गया है। और रीवा हवाई पट्टी को हवाई अड्डे के रूप में विकसित होने के उपरांत एटीआर जैसे बोइंग विमान की लैंडिंग हो सकेगी और जिससे रीवा क्षेत्र का आर्थिक विकास होगा और पर्यटन आदि को बढ़ावा मिलेगा। इससे आम जनता को सीधे लाभ पहुंचेगा। क्या होगा? सीधे लाभ पहुंचेगा। और मंत्रिपरिषद ने मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता द्वितीय संशोधन विधेयक 2022 का अनुमोदन किया है और विधेयक को विधानसभा में पूरा स्थापित कर पारित कराने की समस्त आवश्यक कार्यवाही करने हेतु राजस्व विभाग को अधिकृत किया है। और सीमांकन के मामले में आप देखें, मामले के निराकरण के लिए सक्षम अधिकारी तहसीलदार हैं और प्रदेश में राजस्व निरीक्षण की संख्या सीमित होने और सीमांकन के आवेदनों के त्वरित निराकरण के लिए मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता में संशोधन प्रस्तावित है। अब तहसीलदार द्वारा सीमांकन आवेदन पर राजस्व निरीक्षक नगर सर्वेक्षण के साथ साथ कस्बा पटवारी की रिपोर्ट भी ले जा सकेगी। और मंत्रिपरिषद द्वारा प्रदेश के विमुक्त घुमंतु और अर्ध घुमंतु समुदाय के व्यक्तियों के आर्थिक सामाजिक उन्नयन के लिए मुख्यमंत्री विमुक्त घुमंतु अर्ध घुमंतु स्वरोजगार योजना वर्ष 2022-23 की स्वीकृति प्रदान की गई है। और विभाग के द्वारा संचालित योजना दो भागों में संचालित होगी। विभाग एवं अभिकरण के माध्यम से व्यक्तिगत प्रकरण में 1 लाख रुपए तक का ऋण और बैंकों के माध्यम से उपलब्ध कराया जाएगा और स्व सहायता समूहों पर होने वाले 10 लाख रुपए तक का ऋण बैंकों के माध्यम से उपलब्ध कराया जाएगा। और प्रथम बार लिए गए ऋण 25% या अधिकतम 20,000 रुपये व्यक्तिगत प्रकरण, 2 लाख रुपये स्व सहायता समूह अनुदान ब्याज दर पर आप देखिए 6% अनुदान दिया जाएगा। और अभिकरण द्वारा संचालित योजना में आईटीआई द्वारा प्रशिक्षित नवयुवकों को रोजगार हेतु बैंकों के माध्यम से ऋण अभिकरण के माध्यम से अनुदान सहायता उपलब्ध कराई जाएगी।
और अधिकतम दो लाख रुपए की व्यक्तिगत व्यक्तिगत में प्रकरण स्वीकृत किए जाएंगे। और प्रथम बार लिए गए ऋण पर परियोजना लागत 25 प्रतिशत और द्वितीय ऋण पर 20 प्रतिशत अनुदान है। और प्रथम द्वितीय ऋण पर ब्याज दर पर ब्याज ब्याज पर पद पर आप देखिए छह प्रतिशत के अनुदान की बात हो रही है। मंत्रिपरिषद द्वारा मध्य प्रदेश निरसन विधेयक 2022 की अनुसूची में उल्लिखित पांच अधिनियमों का निरसन किया गया है, हटाया गया है। इसके माध्यम से निम्न पांच अधिनियमों को निरस्तित किया जाना है जो पूरी तरह से अप्रचलित, अनावश्यक और महत्वहीन हो चुके हैं। मध्य प्रदेश बॉस्टन एक्ट 1928, मध्य प्रदेश मध्य भारत लघु न्यायालय अधिनियम उन्नीस सौ उनचास, मध्य प्रदेश औद्योगिक राज्य सहायता अधिनियम उन्नीस सौ अंठावन, मध्य प्रदेश अश्व रोग अधिनियम 1960, मध्य प्रदेश पशु नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर। मंत्रिपरिषद ने मध्य प्रदेश राज्य में सिगरेट और अन्य तंबाकू उत्पाद विज्ञापन का प्रतिषेध व्यापार तथा वाणिज्य उत्पादन प्रदाय और वितरण विनिमय अधिनियम 2003 का राज्य संशोधन विधेयक 2022 का अनुमोदन किया है। विधानसभा में पुनः स्थापित करने से पूर्व माननीय राष्ट्रपति महोदय की पूर्व मंजूरी हेतु गृह मंत्रालय भारत सरकार को प्रेषित करने की अनुमति भी प्रदान की गई है। तो ये भी याद रखना चाहिए, जो कानून जरूरत के नहीं रहते उन्हें हटा दिया जाता है। चौदह दिसंबर 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने उज्जैन में महाकालेश्वर और महाकाल लोक परिसर में राज्य में पहली 5G network की शुरुआत की है। नेटवर्क रिलायंस जियो द्वारा महाकालेश्वर और नवनिर्मित महाकाल के लोक परिसर में इस 5G सेवा की शुरुआत की गई है। और मंत्री मुख्यमंत्री ने इस अवसर पर कहा है कि नेटवर्क और डिजिटल सुलभता के सुलभता के चलते राज्य अब तेजी से विकास करेगा। 5G सेवाओं की शुरुआत से राज्य के विकास को भी गति मिलेगी। और रिलायंस जियो द्वारा महाकालेश्वर और नवनिर्मित महाकाल लोक परिसर में शुरू की गई 5G सेवा पूर्णतः मुफ्त है और आम जनता और वहां जाने वाले सभी पर्यटकों के लिए फ्री उपलब्ध रहेगी। क्या होगी? फ्री उपलब्ध रहेगी। अगली खबर आप देखें, 16 दिसंबर 2022 को मध्य प्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत गठित बुंदेलखंड की 18,500 से अधिक महिला डेयरी किसानों की दुग्ध उत्पादक कंपनी मुक्ता ने अपना ब्रांड मुक्ता घी विधिवत लॉन्च किया है। और प्रदेश की महिला दुग्ध उत्पादक कंपनी की यह बड़ी उपलब्धि है। प्रदेश की चार दुग्ध उत्पादक कंपनियों में कंपनियां प्रतिदिन दो लाख लीटर दुग्ध उत्पादन करती हैं, जिनमें आप देखें अकेली मुक्ता कंपनी एक लाख लीटर प्रतिदिन दूध का उत्पादन कर रही है। और कंपनी का वार्षिक टर्नओवर आप देखिए पैंसठ करोड़ रुपए से अधिक है। और इस अवसर पर मध्य प्रदेश राज्य आजीविका मिशन के मुख्य कार्यपालन अधिकारी एल एम वेलवाल ने कहा है कि यह प्रेरणादायक स्टार्टअप है जो महिलाओं के सशक्तिकरण का प्रतीक है। और मध्य प्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत आप देखिए प्रदेश में चार लाख बारह हजार स्व सहायता समूह गठित किए हैं, जिनमें छियालीस लाख ग्रामीण महिलाओं का आजीविका संवर्धन किया जा रहा है। और प्रदेश में आप देखेंगे कि अठासी किसान उत्पादक कंपनियां भी बनाई गई, जिनके एक लाख उन्यासी हजार सदस्य प्रमुख रूप से कृषि आधारित गतिविधियां कर रहे हैं। और इन कंपनियों का वर्ष 2022-23 में नवंबर माह तक पाँच सौ उनतीस करोड़ रुपए टर्नओवर हो चुका है। और गत वर्ष अकेली मुक्ता महिला दुग्ध उत्पादक कंपनियों ने पैंसठ करोड़ रुपए से अधिक का कारोबार किया, जिसमें आप देखिए पचासी प्रतिशत बिक्री से आय का भुगतान सदस्यों को दूध के रूप में किया गया है। और कंपनी द्वारा प्रत्येक गांव में दूध की खरीदी के लिए उन्नीस सौ चलित दूध संग्रहण प्रणाली स्थापित की गई है और जिसमें दूध बेचने वाले सदस्य दूध की मात्रा, गुणवत्ता और मूल्य की जांच स्वयं कर सकते हैं। उन्हें मुद्रित पावती पर्ची भी मिलती है और उनके मोबाइल पर बेचे गए दूध का पूरा विवरण आ सकता है। और कंपनी का मोबाइल ऐप दूध के लेन देन की जानकारी देती है। कंपनी पशुओं में दूध की उत्पादकता और गुणवत्ता बढ़ाने के लिए कृत्रिम गर्भाधान, खनिज मिश्रण, फर्टिलिटी कैंप, अवेयरनेस जैसे कार्य कर रही है। और याद रहे, मुक्ता कंपनी ने इंडिया डेयरी अवार्ड 2021 में डेयरी एक्सटेंशन पुरस्कार भी प्राप्त किया है। और कंपनी ने चार साल की अल्प अवधि में यह सफलता पाई है। आगामी दो वर्ष में प्रदेश में दुग्ध उत्पादक कंपनियों से पाँच लाख लीटर प्रतिदिन दूध उत्पादन का लक्ष्य भी रखने की बात हो रही है। ठीक है, अगली खबर है, आप देखेंगे 20 दिसंबर 2022 को भोपाल के टीटी नगर स्टेडियम के मार्शल आर्ट भवन में 310 महिला मुक्केबाजों के बीच मध्य प्रदेश के खेल युवा कल्याण मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया ने छठवीं एलीट महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2022 का शुभारंभ किया है। और चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश देश का अलग अलग वेट कैटेगरी के कुल 27 क्वालिफाइंग मुकाबले हुए हैं। और पहले दिन मध्य प्रदेश बॉक्सिंग अकादमी की अंजलि शर्मा ने 45 से 48 किलोग्राम की मिनिमम वेट कैटेगरी में आंध्र प्रदेश की ज्योति गोली को 5-0 से हराकर प्रिलिमिनरी राउंड क्वालिफाई किया है। अकादमी की ही मंजू बाम बोरिया ने तिरसठ से छियासठ किलोग्राम वेट कैटेगरी में अपना बाउट क्वालिफाई किया है। और तेलंगाना की अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाज निखत जरीन ने 48 से 50 किलोग्राम फ्लाई वेट कैटेगरी में तमिलनाडु की एल के अभिनया को हराकर क्वालिफाई राउंड क्लियर किया है। और निखत ने आरएसी रेफरी स्टॉक कॉन्टैक्ट के जरिए ये बाउट किया जीता है, क्या है, बाउट जीता है। और छठवीं एलीट महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2022 में देश की एशियाई मुक्केबाजी मुक्केबाजी की गोल्ड मेडलिस्ट लवलीना बोर बोरगोहेन, विश्व junior gold medallist Nikhat Zareen, Arjun पुरस्कार से सम्मानित निया लाथेर और सिमरनजीत कौर जैसे दिग्गज मुक्केबाजी पंच बरसाती नजर आएंगी। और इस चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश राज्य बॉक्सिंग अकादमी की बारह बॉक्सर्स अलग अलग वेट कैटेगरी में अपने पावर का प्रदर्शन करेंगे, भाग लेंगे एक तरह से। ठीक है, अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। ये 20 दिसंबर 2022 को मध्य प्रदेश के प्रमुख सचिव सहकारिता के सी गुप्ता ने विधानसभा में सहभागिता विभाग की परामर्शदात्री समिति की बैठक में बताया कि मध्य प्रदेश पैक्स प्राथमिक कृषि सहकारी साख समिति को कंप्यूटरीकृत करने वाला देश का पहला राज्य बना है। और प्रमुख सचिव सहकारिता ने बताया कि पैक्स के माध्यम से सोलह हजार चार सौ बावन उचित मूल्य दुकानों का संचालन किया जा रहा है। दुकानों से 119 लाख परिवारों के लगभग पाँच पाँच करोड़ हितग्राहियों को समय पर राशन वितरण हो रहा है। विभाग द्वारा लोक सेवा गारंटी अधिनियम में आठ नई सेवाओं को शामिल किया गया है और I C M I C I S पोर्टल पर सहकारी समितियों के ऑनलाइन पंजीयन की व्यवस्था भी शुरू की गई है। विभाग द्वारा शून्य प्रतिशत ब्याज योजना में 2021-22 में खरीफ सीजन के लगभग 18 लाख कृषक और रबी सीजन के 18 लाख कृषकों को सोलह हजार आठ सौ साठ करोड़ रुपए के फसल ऋण से लाभान्वित किया गया है। और वर्ष 2022-23 में खरीफ सीजन के 19 लाख कृषक और रबी सीजन में अब तक 7 लाख कृषक लाभान्वित हुए हैं और अब तक तो चौदह हजार छह सौ निन्यानवे करोड़ रुपए का फसल ऋण वितरण किया गया है। और पीएम किसान योजना के सहकारी बैंकों के पात्र हितग्राहियों को आप देखेंगे उनतालीस लाख संतावन किसान क्रेडिट कार्ड भी जारी किए गए हैं। किसानों को लोन मिल जाता है ना किसान क्रेडिट पर, तो उसी की बात हो रही है। अगली खबर है आप देखेंगे बीस दिसंबर 2022 को मध्य प्रदेश के राज्य मंत्री स्कूल शिक्षा स्वतंत्र प्रभार इंदर सिंह परमार ने मध्य प्रदेश राज्य मुक्त स्कूल शिक्षा बोर्ड द्वारा संचालित E F A education for all for all school स्कूलों में प्रारंभ किए हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस विषय की कक्षा आठवीं और नौवीं की पुस्तकों का विमोचन करते हुए बताया कि स्कूल शिक्षा में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पढ़ाने वाला मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य बन चुका है। कृत्रिम बुद्धिमत्ता की बात हो रही है। और मंत्री ने कहा है कि मध्य प्रदेश राज्य मुक्त स्कूल शिक्षा बोर्ड द्वारा संचालित प्रदेश में कुल तिरपन स्कूलों में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस विषय प्रारंभ किया गया है। इसे फिलहाल कक्षा आठवीं और नौवीं विद्यार्थियों के लिए प्रारंभ किया गया है। और राज्य मुक्त स्कूल की शिक्षा बोर्ड द्वारा इस, इन स्कूलों इन स्कूलों में 40 आधुनिक कंप्यूटर्स की इंटरनेट मुक्त प्रयोगशाला भी स्थापित की गई है। मध्य प्रदेश में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने के लिए शिक्षा विभाग द्वारा आधुनिक तकनीक विषयों के समावेश और अनुपयोग पर जोर दिया जा रहा है। और मंत्री ने कहा है कि मध्य प्रदेश पहला राज्य है जहां E F A education for all विद्यार्थी में कक्षा आठवीं और नौवीं में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की कुल 240 घंटों की क्लासों के माध्यम से शिक्षा दी जा रही है। और सर्व सर्व सुविधा युक्त कंप्यूटर लैब की उपलब्धता से इस विषय की पढ़ाई में विद्यार्थियों को सुगमता भी हो रही है। और आप देखें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसी नवीनतम तकनीक के साथ भारत को विश्व के समक्ष खड़ा करने के लिए विद्यार्थियों को इसका रचनात्मक प्रयोग और मानव कल्याण की दिशा में उपयोग करना सिखाया जा रहा है, जिसका यह पाठ पाठ्यक्रम अति उपयोगी साबित होगा। क्या होगा? अति उपयोगी साबित होगा। अगली खबर आप देखेंगे 20 दिसंबर 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंत्रालय ने में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में प्रदेश के सभी इकतीस हजार चार सौ पच्चीस आंगनबाड़ी भवनों में विद्युत संयोजन किए जाने की स्वीकृति देने के साथ ही कई अन्य महत्वपूर्ण निर्णय लिए हैं। और इसमें आप देखिए मंत्रिपरिषद की बैठक में वित्तीय वर्ष 2022-23 से वित्तीय वर्ष 2024-25 तक प्रदेश के सभी आंगनबाड़ी केंद्रों में विभागीय निर्मित, निर्माणाधीन और भविष्य में निर्मित होने वाले इकतीस हजार चार सौ पच्चीस भवनों में विद्युत व्यवस्था के लिए विद्युत संयोजन किए जाने की स्वीकृति प्रदान की गई है। और वर्तमान वित्तीय वर्ष से वित्तीय वर्ष 2024-25 तक तीन चरणों में विद्युत संयोजन का कार्य होगा। और पहले वर्ष में आप देखें चौदह हजार दो सौ चौदह, दूसरे वर्ष में आप देखें दस हजार नौ सौ।
सात और तीसरे वर्ष में आप देखें छः हज़ार तीन सौ चार आंगनबाड़ी भवनों में विद्युत संयोजन किया जाएगा और यह कार्य शत प्रतिशत राज्य मद से किया जाएगा। और इसके क्रियान्वयन के लिए वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस से लेकर वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक उन्यासी करोड़ सात लाख रुपए के बजट को स्वीकृति प्रदान की गई है। और मंत्रिपरिषद द्वारा मध्य प्रदेश सहकारी सोसाइटी संशोधन विधेयक 2022 का अनुसमर्थन किया गया है और विधेयक को विधानसभा में प्रस्तुत करने के लिए सहकारिता विभाग को अधिकृत किया किया है। और मंत्रिपरिषद द्वारा प्राथमिक कृषि साख सहकारी समिति के सुचारू संचालन के लिए केंद्रीय सोसाइटी में प्रशासक की सहायता के लिए पाँच व्यक्तियों की समिति गठित किए जाने के प्रावधान का अनुसमर्थन भी किया गया है। और मंत्रिपरिषद द्वारा मध्य प्रदेश पेयजल परीक्षण परिरक्षण संशोधन विधेयक 2022 का अनुमोदन और विधेयक को विधानसभा में पूरा स्थापित कर पारित कराने के लिए लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग को अधिकृत करने का अनुसमर्थन किया गया है। और मंत्रिपरिषद ने उच्च न्यायालय की अनुशंसा के क्रम में मध्य प्रदेश उच्च न्यायिक सेवा भर्ती एवं सेवा शर्त नियम 2017 के नियम 15 में संशोधन की अधिसूचना जारी किए जाने का निर्णय लिया है। और प्रतिज्ञान की शपथ में सेवा के सदस्य के स्थान पर जिला न्यायाधीश शब्द प्रतिस्थापित किया है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। क्या क्या याद रखें, क्या कर सकते हैं, सब कुछ याद रखना होगा। 21 दिसंबर 2022 को मध्य प्रदेश संस्कृति विभाग ने 2021 के राज्य शिखर सम्मानों की घोषणा की कर दी गई है और इसमें राष्ट्रीय एवं राज्य स्तरीय सम्मान दिए जाएँगे। और इसमें आप 2021 के लिए है, ये आप लोग जरूर याद रखिए। मध्य प्रदेश संस्कृति विभाग के संचालक अदिति कुमार त्रिपाठी ने बताया कि संस्कृति विभाग द्वारा प्रतिवर्ष कला, संस्कृति, साहित्य, संगीत की विभिन्न विधाओं में राष्ट्रीय और राज्य स्तर पर सम्मान दिए जाते हैं और विभाग द्वारा इन राष्ट्रीय एवं राज्य सम्मानों में से मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक पहचान को राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिष्ठापित किया गया है। और राज्य शिखर सम्मान के लिए चयनित सभी कलाकारों और साहित्यकारों को सम्मान स्वरूप एक एक लाख रुपए की सम्मान राशि, सम्मान पट्टिका और शॉल श्रीफल प्रदान किया जाता है। और राज्य शिखर सम्मान के लिए चयनित कलाकार साहित्यकार हैं, इसमें हिंदी साहित्य के लिए आप देखिए डॉक्टर अश्विनी कुमार दुबे को जो इंदौर के हैं, उर्दू साहित्य के लिए डॉक्टर नरेंद्र वीरमणि को इंदौर के हैं, संस्कृत साहित्य के लिए भगवती लाल राजपुरोहित को उज्जैन के हैं, शास्त्रीय संगीत के लिए श्रीधर व्यास को, पंडित श्रीधर व्यास को उज्जैन के हैं, शास्त्रीय नृत्य के लिए डॉक्टर विजय विजया शर्मा को ये भोपाल के हैं, रूपंकर कलाओं के लिए अनिल कुमार ये भोपाल के हैं, नाटक के लिए प्रशांत खिरवड़कर भोपाल के हैं, दुर्लभ वाद्य वादन के लिए मुन्ने खां ये भोपाल के हैं, जनजाति एवं लोक कलाओं के लिए सावनी बाई ये डिंडोरी के हैं। कहाँ के? डिंडोरी। राष्ट्रीय सम्मानों के लिए चयनित कलाकारों में साहित्यकारों में देखें तो राष्ट्रीय कवि सम्मान डॉक्टर श्याम सुंदर दुबे को हटा के हैं, तीन लाख रुपए दिए गया है। राष्ट्रीय मैथिली गुप्त सम्मान सदानंद गुप्त को गोरखपुर के हैं, दो लाख रुपए इसके तहत। राष्ट्रीय इकबाल सम्मान हैदराबाद के डॉक्टर सैयद तकी आब्दी को, इन्हें दो लाख रुपए इसमें। राष्ट्रीय सरस जोशी सम्मान डॉक्टर श्री राम परिहार को खंडवा के हैं, दो लाख रुपए। राष्ट्रीय नानाजी देशमुख सम्मान जनजाति कल्याण केंद्र महाकौशल डिंडोरी को, इसमें दो लाख रुपए दिए जाते हैं।
ये राष्ट्रीय कुमार राष्ट्रीय कुमार गंधर्व सम्मान सुश्री रुक्मणी आप देखें विजय कुमार को, इसमें आप देखिए हैदराबाद के। राष्ट्रीय सूचना प्रौद्योगिकी सम्मान रवि शंकर श्रीवास्तव को, राष्ट्रीय कहाँ के? भोपाल के हैं। राष्ट्रीय निर्मल वर्मा सम्मान सुश्री शिखा वास, वासने को लंदन के हैं, लंदन। और राष्ट्रीय फादर का कामिल बुल्के सम्मान doctor Heinz Werner Wessler Denmark के हैं। और राष्ट्रीय गुना गुनाकर मोले सम्मान जयंत विष्णु नर्लीकर को कोल्हापुर के हैं। राष्ट्रीय हिंदी सेवा सम्मान अजीत वर्नेरकर को भोपाल के हैं। तो इन्हें भी दिए गए हैं, ठीक है। इन पुरस्कारों से डायरेक्ट ही क्वेश्चंस पूछ लेता है। ये 21 दिसंबर 2022 को मध्य प्रदेश लोक निर्माण मंत्री गोपाल भार्गव के निर्देश पर लोक निर्माण विभाग द्वारा किए जाने वाले निर्माण कार्यों की गुणवत्ता नियंत्रण के लिए सचिव लोक निर्माण की अध्यक्षता में क्वालिटी कंट्रोल सेल का गठन किया गया है। और लोक निर्माण विभाग के प्रमुख सचिव सुखबीर सिंह ने बताया कि क्वालिटी कंट्रोल सेल निर्माण कार्यों की गुणवत्ता नियंत्रण के साथ समय सीमा में कार्य पूर्णता पर नजर रखेगा। इसके अलावा समय समय पर गुणवत्ता नियंत्रण के लिए तकनीकी सर्कुलर भी जारी करेगा। और प्रमुख सचिव ने बताया कि सेल में सचिव लोक निर्माण आर के मेहरा अध्यक्ष होंगे और मुख्य अभियंता उत्तर परिक्षेत्र ग्वालियर बीपी वरासी, अधीक्षण यंत्र यंत्री सेतु मंडल एमपी सिंह, सहायक यंत्री श्री सीबी तिवारी, सहायक यंत्री संजय कुलकर्णी और सलाहकार मंत्रालय की रितेश जैन समिति के सदस्य होंगे। इसमें क्या होंगे? समिति के सदस्य होंगे। इक्कीस दिसंबर 2022 को मध्य प्रदेश कुटीर एवं ग्राम उद्योग विभाग द्वारा फैब्रिक्स ऑफ ऑफ मध्य प्रदेश की थीम पर आयोजित डिजाइन कंपटीशन के विजेताओं को भोपाल हाट योजना हाट बाजार भोपाल में स्टेट हैंडलूम एक्सपो 2022 पुरस्कार वितरित किए गए हैं। और इस कार्यक्रम में Mrs India International doctor Renu Yadav और मिसेज यूनिवर्स जॉय सुश्री अमृता त्रिपाठी ने स्टेट हैंडलूम एक्सपो 2022 के पुरस्कारों का वितरण किया है। भोपाल जिले से एथनिक वियर श्रेणी में अमानतुल्लाह अमातुल्लाह बोहरा, अर्चना विश्वकर्मा एवं सलमा अंसारी और तथा रे, रेडी टू बियर श्रेणी में नंदिता नायर, फराह नदीम और मान्या यादव को क्रमशः प्रथम, द्वितीय और तृतीय पुरस्कार दिया गया है। और इसी प्रकार इंदौर जिले में एथनिक बियर श्रेणी में राखी गुप्ता, सीमा पारेख एवं समीक्षा नायक और रेडी टू बियर श्रेणी में दिव्या राठी, सौरव कांत श्रीवास्तव, गोलिका अग्रवाल को क्रमशः प्रथम, द्वितीय और तृतीय पुरस्कार दिया गया है। और सभी विजेताओं को एक जिला एक उत्पाद योजना में चयनित सात जिलों के साथ उत्पाद और प्रशस्ति पत्र उपहार स्वरूप दिए गए हैं। और प्रदेश के हथकरघा, खादी एवं रेशमी वस्त्रों के उत्पादन और की पारंपरिक प्रक्रियाओं को सहेजने और उनके पीछे छुपी हुई समृद्ध निर्माण कला का प्रदेशवासियों को परिचय देने के उद्देश्य से डिजाइन प्रतियोगिता के अतिरिक्त हैंडलूम ऑन व्हील्स का भी आयोजन किया गया था। क्या आयोजन किया गया था?
अगली खबर है, आप देखेंगे ये 22 दिसंबर 2022 को मध्य प्रदेश के पन्ना जिले के तलेया फील्ड मैदान में आयोजित 25वीं राष्ट्रीय वॉलीबॉल चैंपियनशिप का समापन हुआ, जिसमें पुरुष वर्ग में गुजरात और महिला वर्ग में पश्चिम बंगाल चैंपियन बना है। पन्ना हीरे के लिए भी जाना जाता है, हीरा जिले यहीं पाया जाता ना मध्य प्रदेश को, इसीलिए तो हीरा प्रदेश कहते हैं। 25वीं राष्ट्रीय वॉलीबॉल चैंपियनशिप का शुभारंभ 16 दिसंबर को किया गया था और इस दौरान पुरुष और पुरुष और बालिका वर्ग में देश के विभिन्न राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की टीमों के खिलाड़ियों ने अपनी उत्कृष्ट खेल प्रतिभा का प्रदर्शन किया। और 25वीं राष्ट्रीय वॉलीबॉल चैंपियनशिप में पुरुष वर्ग में गुजरात एवं हरियाणा के बीच फाइनल मैच खेला गया और जिसमें गुजरात विजेता और हरियाणा की टीम उपविजेता रही है। कर्नाटक की टीम तीसरे और उत्तर प्रदेश की टीम चौथे स्थान पर रही है। और इसी प्रकार महिला वर्ग में पश्चिम बंगाल और राजस्थान के बीच फाइनल मैच खेला गया और जिसमें पश्चिम बंगाल विजेता और राजस्थान की टीम उपविजेता रही, जबकि गुजरात की टीम तृतीय और तमिलनाडु की टीम चौथे स्थान पर रही है। अलग अलग वर्ग विजेता टीम को इक्यावन हजार रुपये, प्रत्येक खिलाड़ी को तीन तीन हजार रुपये का पुरस्कार, गोल्ड मेडल और ट्रॉफी प्रदान की गई है। और विजेता टीम को इकतीस हजार रुपये, प्रत्येक खिलाड़ी को दो दो हजार रुपये का पुरस्कार और सिल्वर मेडल दिया गया है। तृतीय स्थान की टीम को इक्कीस हजार रुपये और चतुर्थ स्थान की टीम को ग्यारह हजार रुपये की पुरस्कार राशि दी गई है। क्या दिए गए हैं? पुरस्कार दिए गए हैं। ये तेईस दिसंबर 2022 को Madhya Pradesh Transco Madhya Pradesh power transmission company के जबलपुर स्थित स्टेट लो, लोड डिस्पैच सेंटर को उसके विश्व स्तरीय बुनियादी ढांचे और नवाचार करने, देश में सर्वप्रथम साइबर सिक्योरिटी मॉडल विकसित करने सहित अन्य मापदंडों में अग्नि होने से देश के पावर सेक्टर का प्रतिष्ठित राष्ट्रीय लो, लोड डिस्पैच सेंटर भार प्रेषण केंद्र उत्कृष्टता पुरस्कार प्राप्त हुआ है। और भारत के बिजली सेक्टर की राष्ट्रीय संस्था ग्रिड इंडिया से संबंधित फोरम ऑफ लोड डिस्पैचर एवं आईआईटी दिल्ली द्वारा आयोजित नेशनल पावर सिस्टम कॉन्फ्रेंस में मध्य प्रदेश ट्रांसको की तरफ से मुख्य अभियंता state load dispatch centre Jabalpur S S Patel और अधीक्षण अभियंता आर के गुप्ता ने पुरस्कार लिया है। और उत्कृष्ट लोड डिस्पैच सेंटर की चयन प्रक्रिया में देश के 43 लोड डिस्पैच सेंटर ने हिस्सा लिया है। और मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी को देश के पावर सेक्टर का एक बेहद प्रतिष्ठित पुरस्कार ग्रिड मापदंडों का पालन करने और पुरस्कार चयन की तीन चरणों की कठिन प्रक्रियाओं से गुजरने के बाद मिला है। चयन प्रक्रिया के पहले चरण में 40 से अधिक मापदंड बिंदुओं पर वस्तु स्थिति के आधार पर मध्य प्रदेश सहित महाराष्ट्र और तेलंगाना प्रदेश चुने गए हैं। और दूसरे चरण में प्रेजेंटेशन एवं चार सदस्यीय जूरी द्वारा लिए गए मौखिक साक्षात्कार के आधार पर पहले चरण में चयनित तीनों स्टेट लोड डिस्पैच सेंटर की परफॉर्मेंस परखी गई है। और आप देखें आईआईटी के प्रोफेसर्स और पुसोको ग्रेड इंडिया के विश्व स्तरीय रिटायर्ड विशेषज्ञ और टाटा एनर्जी रिसर्च इंस्टीट्यूट के नामी विशेषज्ञ की जूरी द्वारा तीसरे चरण की प्रक्रिया के बाद समग्र रूप से मध्य प्रदेश के राज्य लोड डिस्पैच सेंटर को इस पुरस्कार के लिए चुना गया है।
और पुरस्कार के लिए पहले देश के सभी राज्य लोड डिस्पैच सेंटरों से आवेदन मंगाए गए हैं और राज्य लोड डिस्पैच सेंटरों के बुनियादी ढांचे, नवाचार में किए गए कार्यों का विवरण, पावर सेक्टर की चुनौतियों से निपटने के तरीके, साइबर सिक्योरिटी के लिए पालन की गई प्रक्रियाएं, ग्रिड मैनेजमेंट, कार्मिकों की ट्रेनिंग और उनके वेलफेयर के लिए किए गए कार्य, अत्याधुनिक आईटी सिस्टम की उपलब्धता, रियल टाइम डाटा का संग्रहण, नवीनीकरण ऊर्जा ग्रिड के साथ एकीकरण, आई आइसलेटिंग स्कीम आदि बिंदुओं पर जानकारी दी गई थी। ठीक है, तो ये भी याद रखिए। अगली खबर आप देखेंगे 25 दिसंबर 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रदेश के सीहोर जिले के ग्राम सेमरी में लगभग 15 करोड़ रुपए की लागत से निर्मित सिंचाई परियोजना का लोकार्पण और 3 करोड़ इकसठ लाख रुपए की लागत का के विकास कार्यों का शिलान्यास किया है। और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बताया कि सीहोर जिले के ग्राम सेमरी में लोकार्पित हुई रतनपुर उद्यन सिंचाई योजना से पूरे क्षेत्र में सुख समृद्धि आएगी। यह योजना शुरू होने से अब ग्राम बोरी, रतनपुर, सेमरी, डोंगरी और खनपुरा के 600 किसानों की दस सौ चौरासी हेक्टेयर भूमि सिंचाई होने लगेगी। और मुख्यमंत्री ने परियोजना से शेष रहे सात गांव की सिंचाई सुविधा के लिए 20 करोड़ रुपए स्वीकृत करने की घोषणा की भी की है। उन्होंने बताया कि प्रदेश में इस उद्यान सिंचाई योजना से 40 फीट नीची नहर से पानी ऊपर लाया गया है। इसके अलावा 600 किसानों की खेती तक पानी पहुंचाने के लिए 9 किलोमीटर लंबी पाइपलाइन खेतों में डाली गई है और हर 6 हेक्टेयर पर एम ओ एक्स बॉक्स लगाकर खेतों को सींचा जाएगा। किसानों को फायदा होगा इससे। अगली खबर आप देखिए 26 दिसंबर 2022 की है। ये मध्य प्रदेश के वन मंत्री डॉक्टर कुंवर विजय शाह ने भोपाल के लाल परेड ग्राउंड में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय वन मेला के समापन कार्यक्रम में पुरस्कार वितरित किए हैं। और वन मंत्री डॉक्टर कुंवर विजय शाह ने प्रदर्शनी के क्षेत्र में एमपी एमएफपी पार्क भोपाल को प्रथम, सामाजिक वनकी को द्वितीय और मध्य प्रदेश मत्स्य महासंघ को तृतीय पुरस्कार दिया है। तृतीय पुरस्कार स्वरूप शील्ड प्रदान किए। वन मंत्री ने प्रधानमंत्री वन वन धन योजना में पूर्ण छिंदवाड़ा वन धन केंद्र को प्रथम, पूर्ण मंडला वन धन केंद्र को द्वितीय, उत्तर सिवनी वन धन केंद्र को तृतीय और दक्षिण पन्ना वन धन केंद्र और उमरिया वन धन केंद्र को संतावना पुरस्कार से दिया गया है। और प्रदेश में संचालित विभिन्न जिला यूनियनों में से सीहोर जिला यूनियन को प्रथम, अब्दुल्लागंज यूनियन को द्वितीय, पश्चिम बैतूल जिला यूनियन को तृतीय और गुना को और एवं छतरपुर यूनियन को संतावना पुरस्कार दिया गया है। वन मंत्री डॉक्टर शाह ने मेले में शामिल हुई निजी संस्थाओं में से विशाल जवारिया पंचमढ़ी को प्रथम, त्रिसटा को द्वितीय और टी को द्वितीय और आदिवासी आयुर्वेदिक पंचमढ़ी को तृतीय पुरस्कार देकर सम्मानित किया है। अन्य राज्यों की संस्थाओं में छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज को प्रथम, दीपू मिश्रा प्रतापगढ़ को द्वितीय और सुखदेव समद मेदिनीपुर के को तृतीय पुरस्कार से नवाजा है। अंतर्राष्ट्रीय शॉल की श्रेणी में नेपाल को पुरस्कृत किया गया है। राज्य बांस मिशन और बिंद हर्बल को विशेष पुरस्कार से नवाजा गया है। शहद संग्रहण संग्रहण में सामुदायिक विकास के लिए प्रयास के लिए पश्चिम बैतूल की नंदा समिति को प्रथम विशेष सम्मान। नर्मदापुरम वन मंडल में स्थापित वन धन विकास केंद्र को महुआ का ब्रिटेन में सफल निर्यात करने और छिंदवाड़ा मैनावाड़ी वन धन केंद्र के अंतर्गत वनभोज रसोई को सफल सामुदायिक उपक्रम के विशेष सम्मान से नवाजा गया है। और अंतर्राष्ट्रीय वन मेला का आयोजन मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के लाल परेड ग्राउंड में 26 से 26 दिसंबर तक हुआ है। ये ये 27 दिसंबर 2022 की घटना है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने भोपाल में मुख्यमंत्री निवास समत्व भवन में विक्रमोत्सव से संबंधित बैठक में बताया कि 18 फरवरी 2000 18 फरवरी से 22 मार्च 2023 की अवधि में उज्जैन में विक्रमोत्सव का आयोजन होगा। कहाँ? उज्जैन में, महाकालेश्वर मंदिर उज्जैन में देखते हैं। मुख्यमंत्री ने कहा है कि 2023 के विक्रमोत्सव के प्रथम दिवस पर दीप अर्पित करने के कार्यक्रम को बेहद और गरिमापूर्ण बनाने के लिए प्रयास किए जाएं और जिससे कार्यक्रम Guinness book of world record में दर्ज हो। विक्रमोत्सव में शिवरात्रि से वर्ष प्रतिपदा तक भक्ति गायन, प्रदर्शनी, हस्तशिल्प, व्यापार मेला, नाट्य प्रस्तुति, पुस्तक मेला, भजन मंडलियों की स्पर्धा, फिल्म समारोह, राष्ट्रीय वेद समागम, राष्ट्रीय युवा विज्ञान सम्मेलन, कवि सम्मेलन, प्रकाशन लोकार्पण, विभिन्न देशों के दलों द्वारा रामायण महाभारत के प्रसंगों की प्रस्तुतियों के अलावा बे बेहतर भारत में संस्कृति, साहित्य और पुरातत्व विषय पर राष्ट्रीय संगोष्ठी होगी। और विक्रमोत्सव के दौरान विक्रम पंचांग, विक्रमादित्य वैदिक घड़ी के लोकार्पण कार्यक्रम भी रखे जाएंगे। और शासन के विभिन्न विभाग, महाराज विक्रमादित्य शोधपीठ, स्वराज संस्थान संचालनालय, विक्रम विश्वविद्यालय, महर्षि पाणिनि संस्कृत विश्वविद्यालय, संदीपनी वेद वेद विद्यालय, अवंतिका विश्वविद्यालय, आचार्य वाराही वेदशाला सहित अन्य सामाजिक संगठन संगठन गतिविधियों में सहयोग करेंगे। क्या करेंगे? सहयोग करेंगे। अगली खबर आप देखेंगे 28 दिसंबर 2022 की है। मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड के प्रबंध संचालक शेखर शुक्ला ने बताया कि पर्यटन और संस्कृति द्वारा संस्कृति विभाग द्वारा प्रदेश में इकाई ड्राइविंग फेस्टिवल के दूसरे संस्करण की शुरुआत 5 जनवरी 2023 से उज्जैन के दाताना एयर स्ट्रिप पर की जाएगी। और इसमें आप देखिए मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड द्वारा प्रदेश में एडवेंचर टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए शुरू किए जा रहे स्काई ड्राइविंग फेस्टिवल का समापन 15 जनवरी को होगा। और प्रवासी भारतीय सम्मेलन, ग्लोबल इन्वेस्टर्स मीट और जी ट्वेंटी सम्मेलन के लिए प्रदेश में मौजूद रहने वाले अतिथि भी इस एडवेंचर गतिविधि का आनंद ले सकेंगे। इसका संचालन डीजीसीए और यूपी यूएसपीए प्रमाणित संस्था स्काई हाई इंडिया द्वारा किया जा रहा है। और शिवशेखर शुक्ला ने बताया कि स्काई ड्राइविंग फेस्टिवल का पहला संस्करण सफल रहा है और सभी बुकिंग स्लॉट बुक हो चुके हैं और इसी को देखते हुए अब दूसरे संस्करण का आयोजन किया जा रहा है। और इस दौरान उज्जैन में उच्च मान उच्च मानकों के साथ प्रशिक्षित कर्मियों की मदद से रोमांच प्रेमी स्काई ड्राइविंग का आनंद ले सकेंगे और वे दस हजार फीट की ऊंचाई से महाकाल की नगरी को देखने का रोमांच भी प्राप्त कर सकेंगे। क्या कर सकेंगे? प्राप्त कर सकेंगे। अगली खबर आप देखें 29 दिसंबर 2022 की है। मध्य प्रदेश के राजस्व परिवहन मंत्री गोपेंद्र सिंह राजपूत ने मध्य प्रदेश के सागर जिले की राहतगढ़ विकासखंड में 9 करोड़ की लागत से निर्मित होने वाली अत्याधुनिक बस स्टैंड का भूमि पूजन किया है और जिसे महानगरों की तर्ज पर विकसित किया जाएगा। इसकी शुरुआत बस स्टैंड से की जा रही है।
और राजस्व परिवहन मंत्री ने बताया कि सागर जिले के राहतगढ़ विकासखंड में करोड़ों रुपए की लागत से अत्याधुनिक सुविधा युक्त बस स्टैंड तैयार किया जा रहा है, जिसमें यात्रियों के लिए यात्री प्रतीक्षालय, व्यवसाय कॉम्प्लेक्स का निर्माण कराया जाएगा, जो दुकानदार बस स्टैंड में से विस्थापित होंगे उनको प्राथमिकता के साथ व्यवसाय कॉम्प्लेक्स में स्थान दिया जाएगा। सर्व सुविधा युक्त रेट हाउस भी अन्य निर्मित किए जाएंगे। उन्होंने बताया कि राहतगढ़ विदिशा चौराहे से रेस्ट हाउस बस स्टैंड तक सड़क बना बनाई जा रही है और जिसमें आप देखिए अत्याधुनिक लाइटिंग की जा रही है और सड़क के दोनों ओर पौधा रोपण भी किया जा रहा है। मंत्री ने समस्त राहतगढ़ वासियों को बताया कि राहतगढ़ में बन रहे बस स्टैंड का नाम सभी की सहमति से रखा जाएगा। अगली खबर आप देखेंगे 29 दिसंबर 2022 की है। मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड के प्रमुख सचिव ने बताया कि मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड ने इंदौर वासियों को अपनी घर को होम स्टे में बदलकर अतिरिक्त आय कमाने का सुनहरा दिया है, मौका दिया है, जिसके तहत प्रवासी भारतीय सम्मेलन और ग्लोबल इन्वेस्टर्स मीट के लिए इंदौर पहुंचने वाले अतिथियों के साथ पर्यटकों को भी होम स्टे से आवासीय सुविधा प्रदान की जाएगी। और मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड के प्रमुख सचिव से शिव शेखर शुक्ला ने बताया कि इसके लिए Madhya Pradesh tourism board home stay पंजीयन के लिए 3 से 7 जनवरी 2023 तक विशेष अभियान शुरू कर रहा है और अभियान में पंजीयन कराने वाले इंदौर के स्थानीय रहवासियों के आवेदन का फास्ट ट्रैक मोड पर रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। उन्होंने बताया कि प्रवासी भारतीय सम्मेलन और ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के लिए इंदौर पहुंचने वाले प्रवासी भारतीयों को प्रदेश की समृद्ध संस्कृति, परंपराओं और खान पान का आदि का अनुभव प्रदान कराने, ठहरने के लिए स्वच्छ एवं किफायती स्थान उपलब्ध कराने और स्थानीय स्तर पर रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने के लिए होम स्टे पंजीयन का विशेष अभियान चलाया जा रहा है और पर्यटन विभाग द्वारा पंजीकृत इकाइयों का प्रचार प्रसार किया जाएगा और अतिथि आवास पूर्ण करने, इकाई में उपलब्ध सुविधाओं को बढ़ाने के लिए वित्तीय प्रोत्साहन भी प्रदान किया जाएगा। इसके अलावा आप देखिए पंजीकृत इकाइयों को डिजिटल मार्केटिंग, प्राइसिंग, प्रमोशन के लिए तकनीकी सहायता, इकाई में कार्यरत मानव संसाधनों की क्षमता वृद्धि और राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर की ट्रेवल मार्ट एवं आहार एवं कार्यशालाओं में सहभागिता करने का अवसर भी प्रदान करता है। अगली खबर है आप देखेंगे 30 दिसंबर 2022 को मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग से मिली जानकारी के अनुसार भूमाफियाओं से मुक्त अतिक्रमित शासकीय भूमि पर गरीब आवासहीन परिवारों के लिए सुराज कॉलोनियां बढ़ाई जाएंगी और भोपाल के नीलबड़ क्षेत्र में इसकी शुरुआत की गई है। और आप देखें जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के निर्देश पर सभी जिलों में प्रशासन ने कड़ी कार्रवाई करते हुए 2022 में 15,000 करोड़ रुपए से अधिक के मूल्य की तेईस हजार हेक्टर तेईस हजार एकड़ से अधिक अतिक्रमित शासकीय भूमि को भूमाफियाओं से मुक्त कराया। अब इस भूमि पर गरीबों के लिए स्वराज कॉलोनियां बसाई जाएंगी और सरकार की दृढ़ इच्छा शक्ति से भूमाफियाओं से करोड़ों रुपए की बेशकीमती जमीन न केवल मुक्त कराई जा सकती है और बल्कि इससे भूमाफियाओं के आतंक से भी जनता को राहत मिली है। और याद रहे मुख्यमंत्री चौहान ने 18 दिसंबर को भूमाफियाओं से मुक्त कराई गई जमीन पर आवासहीन गरीब लोगों को आवास सुविधा उपलब्ध कराने के लिए नीलबड़ क्षेत्र के ग्राम कलखेड़ा में 40 एकड़ भूमि पर स्वराज कॉलोनी निर्माण का भूमि पूजन किया था।
ये 30 दिसंबर 2022 की घटना है। इस दिन मध्य प्रदेश राज्य शासन ने सूचना प्रौद्योगिकी सुरक्षा पहलुओं, संवेदनशील विशेष आकस्मिक परिस्थितियों में संबंधित विषयों के निर्णय लेने विज्ञान प्रौद्योगिकी विभाग के अंतर्गत गठित राज्य computer security accident response team के क्रियाकलाप और सुपरविजन के लिए प्रशासनिक स्तर पर आवश्यक नीति निर्माण, मार्गदर्शन एवं सलाह देने हेतु मुख्य सचिव की अध्यक्षता में परामर्श समिति का गठन किया है और यह समिति स्थायी स्वरूप की होगी। सचिव में समिति में सचिव इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, भारत शासन के प्रतिनिधि, राज्य साइबर सुरक्षा समन्वय अथवा उसके उनके प्रतिनिधि, अपर मुख्य सचिव, प्रमुख सचिव गृह, वित्त प्रमुख सचिव, सचिव विज्ञान और प्रौद्योगिकी महानिदेशक सर्ट इन प्रबंध संचालक मध्य प्रदेश राज्य इलेक्ट्रॉनिक्स विकास विभाग अध्यक्ष कंप्यूटर साइंस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान इंदौर, एनसीआईआईपीसी के प्रतिनिधि, राज्य सूचना अधिकारी, एनआईसी महानिदेशक, अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक, राज्य साइबर पुलिस, अन्य कोई विशेष जैसा कि यह समिति निर्णय करे सदस्य होंगे इसमें। सीएसआईआईटी के संचालन सदस्य सचिव होंगे। समिति द्वारा राज्य computer security excellence accident response team की क्रियाकलाप की निगरानी, उसके कार्यों की देखरेख के लिए प्रशासनिक स्तर पर आवश्यक नीति निर्माण, मार्गदर्शन एवं सलाह देने का कार्य किया जाएगा इसके तहत। तो इस तरह से आप देखेंगे कि ये दिसंबर महीना भी खत्म हो जाता है। दिसंबर 2022 में जो भी घटनाएं घटी हैं इन्हें भी हम लोगों ने देख लिया है। और इस तरह से आप देखेंगे जनवरी से लेकर दिसंबर 2022 तक के सभी महीनों को हम लोग कवर कर चुके हैं। अगली क्लास में हम लोग जनवरी 2023 में जो घटनाएं घटी हैं उनके बारे में बात करेंगे हम लोग। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। आपका कोई सवाल हो मेरे लिए, सुझाव हो तो आप लोग नीचे बता सकते हैं, भेज सकते हैं मुझे।